नमस्ते विद्यार्थी मित्रों, कैसे हो? Shree satya sai Laxmi Mohan Vidhalaya Mahuvas से Patel Jaya बहन के आप सबका हार्दिक स्वागत करती हूँ। विषय हिंदी, कक्षा चार।
चलो बाल दोस्तों, आज हम नए वीडियो में पुनरावर्तन दो दिखेंगे। आगे के वीडियो में हमने देख लिया था पुनरावर्तन एक। पुनरावर्तन यानी जो हम पढ़ गए हैं उसका फिर से ताज़ा करना है, पढ़ना है। जो हमने पढ़ा है वो उसको ताज़ा यानी याद करना है फिर से। तो पुनरावर्तन एक दो में प्रश्न एक, हाथी के बारे में चार पांच वाक्य लिखिए। क्या लिखना है हमें हाथी के बारे में? तो हमने प्रथम सॉरी द्वितीय सत्र में हाथी की एक कविता प्रसिद्ध हुई थी। कवि प्रयाग शुक्ल द्वारा रची रचित काव्य धमक धमक आता हाथी में हमें हाथी के बारे में देखा था। तो आज हम यहाँ पे हाथी के बारे में चार पांच वाक्य लिखना है। तो मैं यहाँ उसका हाथी के बारे में वर्णन करूँगी, आपको सुनना है और अच्छी तरह से लिखना है। तो पहले देखेंगे हाथी। हाथी तो हमने देखा है, देखा है कि नहीं? हाथी की सूंड कैसी होती है? लंबी है ना। हाथी की सूंड लंबी होती है और वह उसको क्या खाना बहुत पसंद है? केले। क्या खाना बहुत पसंद है? वो हमें काव्य में देखा था कि उसको केले खाना बहुत पसंद है और वो केले खाता है, पर कितने केले खाता है वो नहीं बताती, क्योंकि उसको पता ही नहीं कि कितने केले खा जाता है। और उसको पानी बहुत अच्छा लगता है। वो जब पानी में जाता है तो वो क्या करता है कि अपनी सूंड से सूंड में पानी भरकर नहाता है। तो हमें यह सब लिखना है। तो चलो हम लिखेंगे हाथी के बारे में। हाथी सबसे बड़ा और ताकतवर जानवर है। वो क्या है? जानवर। कैसा है? हाथी सबसे बड़ा और ताकतवर जानवर है। वह जंगल में रहता है। वह कहाँ रहता है? जंगल में। हाथी जंगल में रहता है और कभी कभार सर्कस में भी दिखाई देते हैं। हाथी का रंग काला होता है। कैसा है? काला। हमें लिखना है, हाथी का रंग काला होता है। उसके पांव खंभे जैसे मोटे और मजबूत होते हैं। कैसे? ખંભે जैसे એટલે ગુજરાતીમાં થાંભલા, આપણે થાંભલા કહીએ તેવા થાંભલા જેવા મોટા અને મજબૂત હોય છે। जैसे कि इसके पांव खंभे जैसे मोटे और मजबूत होते हैं। इसके कान सूप जैसे बड़े होते हैं। सूप એટલે સુપડા જેવા। इसके कान सूप जैसे बड़े होते हैं। किसी तरह सूप जैसे। इसकी आंखें बहुत छोटी होती है। छोटी એટલે નાની। એની આંખ કેવી છે? એકદમ નાની। इसके एक लंबी सूंड होती है। उसकी क्या है? एक लंबी सूंड। पहले ही बताया कि उसकी सूंड, जब वह नहाता है तो क्या करता है? उसकी सूंड, सूंड में पानी भर भर कर वह नहाता है, तो उसकी एक लंबी सूंड होती है। हाथी के दो लंबे दांत होते हैं। क्या है? दांत। कितने हैं? दो। पर कैसे है? लंबे। हाथी के दो लंबे दांत होते हैं। हाथी सवारी और सामान ढोने के काम आता है। हाथी क्या किस किस काम आते हैं? हाथी सवारी और सामान ढोने के काम आता है। એટલે સામાનને લઈ જવા માટે પણ કામ આવે છે અને સવારી માટે પણ કામ આવે છે। हाथी समझदार जानवर है। हाथी कैसा जानवर है? समझदार। हाथी समझदार जानवर है। तो अब मैं फिर से दोबारा बोलती हूँ। हाथी सबसे बड़ा और ताकतवर जानवर है। वह जंगल में रहता है। हाथी का रंग काला होता है। कैसा? काला। इसके पांव खंभे जैसे मोटे और मजबूत होते हैं। इसके कान सूप जैसे बड़े होते हैं। इसकी आंखें बहुत छोटी होती है। इसके एक लंबी सूंड होती है। हाथी के दो लंबे दांत होते हैं। हाथी सवारी और सामान ढोने के काम आता है। हाथी समझदार जानवर है। तो हमने आगे भी पढ़ा है हाथी, इससे ज़्यादा भी हम लिख सकते हैं हाथी के बारे में।
अब प्रश्न दूसरा, प्रश्न बे और दूसरा अ, समानार्थी शब्दों के जोड़े बनाइए। समानार्थी શબ્દની जोड़ बनाओ। यहाँ पे हमें शब्द दिए गए हैं, उसकी हमें जोड़ बनानी है। क्या? समान अर्थ वाले, जैसे कि अ और ब में दिए गए हैं, जैसे अ में पानी। अब हमें अ में अ से अ और ब दिए गए हैं, उसमें से हमें ब में से ढूंढना है। अ का समानार्थी शब्द ब में से ढूंढना है। तो यहाँ पे पहला शब्द दिया गया है पानी। तो पानी का दूसरा अर्थ क्या होता है? यहाँ से हमें ढूंढना है। पानी का दूसरा अर्थ होता है जल। क्या होता है? जल। जल यानी पानी। तो हमें यहाँ पे लिखना है उत्तर में जल। पानी का दूसरा अर्थ होता है जल। चौथे नंबर जल यानी जल। आसमान, आसमान यानी आकाश। आकाश। धरती, धरा, पृथ्वी, अवनी। सिपाही, सैनिक। तो अब हमें फिर से देखते हैं पानी का समानार्थी शब्द क्या है? जल। आसमान का दूसरा अर्थ होता है आकाश। क्या होता है? आकाश, गगन। धरती का धरा, पृथ्वी, अवनी। और सिपाही का सैनिक। तो हमें हमारी पाठ्य पुस्तक में और नोटबुक में भी लिखना है। अब प्रश्न तीन, नीचे दिए उदाहरण के अनुसार लिखिए। क्या लिखना है हमें? सॉरी, ब रह गए। अ लिखा प्रश्न दो का अ और अब ब लिखना है। विरोधी शब्द ढूंढकर उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए। क्या करना है? वाक्य में प्रयोग करना है। धरती, ऊंचा, पकड़ना, आना, ये शब्द दिए गए हैं, तो उसका हमें क्या करना है? विरोधी शब्द ढूंढकर उसका प्रयोग करना है। तो हमें नीचा है, तो नीचे का क्या विरोधार्थी शब्द है? ऊंचा। क्या है? ऊंचा। नीचा का ऊंचा।
नीचा का ऊँचा। ऊँचा। अब दूसरा छोड़ना। छोड़ना का पकड़ना। और दूसरा आसमान। आसमान का क्या होता है? धरती। जाना का आना। जाना का आना। तो हमें शब्द ढूंढ लिया है, विरोधी शब्द ढूंढ लिए हैं, तो हमें उसका वाक्य में प्रयोग करना है। क्या करना है? वाक्य में प्रयोग करना है। तो नीचा, नीचा का ऊँचा, तो हमें वाक्य बनाना है। बुरा काम करने वाले को नीचा दिखना पड़ता है। क्या वाक्य बनता है? बुरा काम करने वाले को नीचा देखना पड़ता है। और उसका विरुद्धार्थी शब्द ऊँचा। अच्छा काम करने वाला ऊँचा देख सकता है। अच्छा काम करने वाला ऊँचा देख सकता है। दूसरा, छोड़ना। हमें बुरी आदत छोड़नी चाहिए। हमें बुरी आदत छोड़नी चाहिए। अच्छी आदत पकड़नी चाहिए। बुरी आदत छोड़नी चाहिए और अच्छी आदत पकड़नी चाहिए। और तीसरा, आसमान। आसमान। पतंग उड़कर आसमान को छूती है। पतंग उड़कर आसमान को छूती है। पतंग टूटकर धरती को छूती है। उड़कर आसमान को छूती है और टूटकर धरती को छूती है। चौथा, जाना और आना। सुबह लोग मंदिर जाना चाहते हैं। सुबह लोग मंदिर जाना चाहते हैं। छोटा बच्चा भी साथ में आना चाहता था। छोटा बच्चा भी साथ में आना चाहता था। तो अब प्रश्न तीसरा, नीचे दिए गए उदाहरण के अनुसार लिखिए। यह प्रश्न तीसरा है, हमें उदाहरण के अनुसार लिखना है।
उदाहरण, यह लड़का है, यह लड़की है। तो दूसरा कौन सा दिया गया है? वह राजा है। क्या है? वह राजा है। तो राजा का दूसरा उदाहरण के तौर पर हमने देखा है तो राजा रानी। क्या है? वह रानी है। क्या लिखना है हमें? वह रानी है। वह रानी है। यह शिक्षिका है। शिक्षिका का दूसरा विरुद्ध क्या होता है? शिक्षक। लिंग पहचानना है। शिक्षिका, शिक्षक। तो यहाँ पे वह शिक्षक है। वह शिक्षक है। वह शिक्षक है। लेखक का लेखिका। वह लेखक है। वह लेखिका है। वह लेखिका है। वह लेखिका है। अब क्या है? अब प्रश्न चौथा। प्रश्न चौथे में उदाहरण के अनुसार वाक्य प्रयोग कीजिए। क्या कहा है उदाहरण के अनुसार? हमें यहाँ उदाहरण दिया गया है, यह तितली है, ये तितलियाँ हैं। यहाँ पे एक वचन और बहुवचन का प्रयोग किया गया है। तो यहाँ एक का बहुत, इस तरह एक तितली है और ज़्यादा तित, ज़्यादा तितली है तो क्या बोलते हैं हम? तितलियाँ। एक मछली होगी तो एक वचन में मछली और ज़्यादा होगी तो मछलियाँ। तो इसी तरह एक वचन और बहुवचन का प्रयोग किया गया है। तो हम यहाँ प्रयोग करें, सॉरी, यहाँ वाक्य लिखेंगे, वह मछली है। तो क्या लिखेंगे? वे मछलियाँ हैं। वे मछलियाँ है। वे मछलियाँ हैं। दूसरा है, यह लड़की है। तो क्या लिखेंगे? ये लड़कियाँ हैं। ये लड़कियाँ हैं। यह लड़की है, ये लड़कियाँ हैं। यह बिल्ली है। वे ये बिल्लियाँ हैं। क्या लिखना है? ये बिल्लियाँ है। वह घोड़ा है। वे घोड़े है। क्या है? हैं। तो यहाँ पे हमें अनुस्वार भी लगाना है। वह मछली है, वे मछलियाँ हैं। यह लड़की है, ये लड़कियाँ हैं। यह बिल्ली है, यह, ये बिल्लियाँ हैं। वह घोड़ा है, वे घोड़े हैं। अब हम पेज नंबर तैतालीस देख गए तो अब पेज नंबर चौवालीस। तो यही सॉरी प्रश्न पांचवा, सही विकल्प पसंद करके वाक्य लिखिए। हमें सही वाक्य पसंद करना है और वाक्य में लिखना है। तो पहला वाक्य है, <clears throat> खाली जगह तितलियाँ है। हमें यहाँ से ढूंढना है यह या ये। तो क्या लिखना है? ये तितलियाँ है। क्या लिखना है? ये ये तितलियाँ है। ये तितलियाँ है। दूसरा, खाली जगह तुम्हारा फूल है। क्या है? खाली जगह तुम्हारा फूल है। वह, क्या लिखना है? वह तुम्हारा फूल है। खाली जगह किसान हूँ। मैं या मैं? मैं। कौन? मैं। मैं किसान हूँ। यह पाठशाला है। खाली जगह कई छात्र पढ़ते हैं। तो यह खाली जगह में लिखना है इनमें या इसमें। तो हमें लिखना है यह पाठशाला है, इसमें कई छात्र पढ़ते हैं। यह पाठशाला है, इसमें कई छात्र पढ़ते हैं। पांचवा, किसान खाली जगह करता है। किसान कौन या क्या आएगा? क्या, क्या आएगा? किसान क्या करता है? खाली जगह लड़के ने मुझे लड्डू दिया। वह या उस। वह रखकर देखेंगे तो वह लड़के ने मुझे लड्डू दिया। अच्छा वाक्य नहीं है, बंध बेसता वाक्य नहीं है। तो हमें क्या लिखना है? उस। क्या लिखना है? उस। उस लड़के ने मुझे लड्डू दिया। तो अब हमारा पुनरावर्तन दो समाप्त हुआ। तो हमें यह पेज नंबर तैतालीस और चौवालीस लिखना है। पाठ्य पुस्तक में भी लिखना है और हमारी नोटबुक और स्वाध्याय पोथी में भी लिखना है और फोटो खींच के भेजना है। बाय।